नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे, एक चमत्कारी हथेली का अध्ययन करेंगे। ये वर्तमान में सरकारी अधिकारी हैं, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहती हैं, सफलता, ग्रोथ व प्रगति के बारे में जानना चाहती हैं, धन लाभ के बारे में जानना चाहती है। कुछ पॉजिटिव इंडिकेशंस भी है इनके हाथ पर, कुछ नेगेटिव भी है। उस महत्वपूर्ण विषय पर भी इनको जानना है कि आगे का जीवन कैसा रहेगा, किस प्रकार से बीतेगा और इनके जीवन में क्या कुछ सार्थक चीजें नजर आ रही हैं। तो देखिए, एक एक करके सकारात्मकताएं नकारात्मकताएं को देख के हम चीजों को बता देंगे। इक्यावन वर्ष की इनकी आयु है, अब ये क्लास वन officer है। तो आप सबसे पहले देखिए, अगर आप जीवन में सही मायने में तरक्की करना चाहते हैं, आप अपने जीवन में सही मायने में सक्सेस करना चाहते हैं, तो कुछ दो तीन लाइंस का बड़ा महत्व होता है। अगर ये किसी व्यक्ति के हाथ पर निहित होगा तो वो व्यक्ति या तो व्यापार में या नौकरी में किसी एक चीज में अपने जीवन में सफलता को प्राप्त करेंगे ही, ग्रोथ को प्राप्त करेंगे ही। तो यहां पर आप देखोगे तो यहां पर आपको नजर आ रहा होगा एक जबरदस्त है ये भाग्य रेखा। अब भाग्य रेखा इनके जीवन के अंतिम समय तक तो गया है। अगर आप भाग्य रेखा की बनावट को देखेंगे तो भाग्य रेखा में कोई कमी नहीं है, जीवन के अंतिम समय तक भी है, एक से अधिक ब्रांचेस के साथ भी है। भाग्य रेखा से कह, भाग्य रेखा अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर अच्छा हो, भाग्य रेखा अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर बढ़िया हो, तो ये इंडिकेट करता है कि वो व्यक्ति कोई भी कार्य करे, कोई कार्य, कोई भी कार्य जैसे व्यापार हो जाए, जैसे आपका किसी प्रकार का जॉब हो जाए, उस कार्य में वो सक्सेस को प्राप्त करता है, नो डाउट। तो कोई भी कार्य करेगा तो वो सक्सेस को प्राप्त करेगा, चाहे वो किसी भी तरीके का कार्य हो, चाहे वो जॉब करे या कोई भी चीज करे। तो यहां पर आप देखोगे तो भाग्य रेखा इनके हाथ पर बेहतर है, तो इन्होंने अपनी जिंदगी के लिए नौकरी को चुना। तो जब आपके हाथ पर अपॉर्चुनिटी की रेखा, धन रेखा, शनि प्रद रेखा, ये ताकतवर स्थिति में हो और आप अपने जीवन में अपॉर्चुनिटी, मतलब आप अपने जीवन में ये सोचते हैं कि आपका जॉब होना चाहिए, तो आपको जॉब का अपॉर्चुनिटी मिलेगा। अगर आप ये सोचते हैं कि आपका व्यापार होना चाहिए तो आपको व्यापार का अपॉर्चुनिटी मिलेगा। तो बड़ी अच्छी थी इनके हाथ पर भाग्य रेखा। आगे अगर आप देखोगे तो पूरे पुणे रेखा भी बहुत ज्यादा अच्छी है, जिसको हम सूर्य रेखा के रूप में भी संबोधित करते हैं। सूर्य रेखा बड़ी है, एक से अधिक है। तो सूर्य रेखा अगर आपके हाथ पर बड़ी होगी, एक से अधिक होगी, तो ये क्या बताता है? ये आपके जीवन में स्टेबिलिटी को बताता है। इस केस में व्यक्ति के जीवन में स्टेबिलिटी आता है, इस केस में व्यक्ति के जीवन में धन लाभ आता है, इस केस में व्यक्ति गुणी होते हैं और जब आप गुणी हैं, स्टेबल हैं, तो आप अच्छे खासे धन लाभ को भी प्राप्त करते हैं अपने जीवन काल में। तो यहाँ पर मेरे समझ से भाग्य रेखा में भी किसी भी प्रकार से कोई कमी नहीं है और सूर्य रेखा तो बेहतर है ही। अब आप देखोगे तो ये बुद्ध रेखा भी अच्छी है, जो कि आपके हाथ पर धन के फ्लो को बताती है। इस केस में व्यक्ति के जीवन में धन का फ्लो रहता है। तो जॉब के लिए दो तीन लाइंस जो होती है ना, वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे ये भाग्य रेखा होगी, जैसे ये सूर्य रेखा होगी, जैसे ये बुद्ध रेखा होगी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट लाइन है, ये बड़ा गजब का लाइन है। मतलब व्यक्ति नौकरी करेंगे, मतलब व्यक्ति ग्रोथ को प्राप्त करेंगे, मतलब व्यक्ति सफलता को प्राप्त करेंगे। कोई भी व्यक्ति इनिशियल स्टेज में है सक्सेस को लेके, कोई भी व्यक्ति कोई बड़ा स्टार्टअप ले रहा है, कोई भी व्यक्ति धन लाभ के लिए अपने जीवन में प्रयास कर रहा है, तो अगर इस प्रकार के चिन्ह होंगे, चाहे सूर्य रेखा हो या फिर भाग्य रेखा हो, तो वो व्यक्ति कितना ही तकलीफ में क्यों ना हो, वो व्यक्ति कितना ही तनाव में क्यों ना हो, उसके जीवन में सक्सेस आएगा। ईश्वर पर भरोसा रखना है। अब आप देखोगे बृहस्पति, तो बृहस्पति पर एक स्क्वायर, एक से अधिक स्क्वायर, क्या बात है, मतलब जुपिटर पर भी एक से अधिक स्क्वायर है। ये ये दर्शाता है कि आपको बत्तीस वर्ष के बाद स्टेबिलिटी आपके जीवन में आ जाएगी, अपने जीवन में धन लाभ को प्राप्त कर लेंगे। कहते हैं ना कि एक इंडिकेशन होता है, तो अगर बृहस्पति पर स्क्वायर बन जाए तो ये एक महत्वपूर्ण इंडिकेशन होता है धन लाभ के लिए, ये एक महत्वपूर्ण चीज होता है ग्रोथ के लिए, ये एक महत्वपूर्ण चीज होता है प्रगति के लिए, ये एक महत्वपूर्ण चीज होता है धन लाभ के लिए। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट साइन माना जाता है बिल्कुल। अब इसके बाद आप देखेंगे तो एक बड़ा महत्वपूर्ण चीज है, जीवन रेखा पर इस प्रकार की प्रगति की रेखा तो बता ही देती है ना आपके जीवन में ग्रोथ, समझाई देती है ना आपके जीवन में ग्रोथ, डेफिनेटली आपको मिलने को मिलेगा। तो यहाँ पर सक्सेस का ये दो तीन मंत्र है जिसको आप दिमाग में रख लीजिए, इस प्रकार के चिन्ह होंगे। कभी-कभी आप भाग्य रेखा को देखने में मिसजज कर जाते हैं, तो उसके लिए हम हैं, बिल्कुल आप दिखा सकते हैं, जिससे हम आपको बेहतर तरीके से इंडिकेट कर देंगे, बता देंगे कि आपके जीवन में क्या कुछ किस प्रकार की स्थितियाँ परिस्थितियाँ बनेंगी। लेकिन इस प्रकार के चिन्ह व आकृति होंगे तो आप जीवन में धन लाभ को प्राप्त बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल। अब आगे देखते हैं क्या ना, हर एक व्यक्ति के हाथ पर नेगेटिविटी रहती है, पॉजिटिविटी रहती है, तो डेफिनेटली आपके हाथ पर भी नेगेटिविटी है। तो आप देखोगे तो शुक्र पर ये वाला मोल, अब देखो शुक्र पर मोल जो है ना बड़ा नेगेटिव चीज होता है। इस केस में वैवाहिक जीवन में तनाव, पारिवारिक जिंदगी में तनाव, या फिर कुछ ऐसा इल्जाम लगने जो गलती आपने नहीं किए हैं, इस केस में भी आपको तनाव युक्त जीवन बिताना पड़ सकता है। इस केस में भी आपको तनाव से भरा हुआ जिंदगी को आपके जीवन पर बिताना पड़ सकता है। तो इसके लिए भी कुछ सर्टन उपाय हैं जो कि आपको बिल्कुल करने हैं, ताकि आप जीवन पर ग्रोथ को प्राप्त कर पाएं, ताकि आप जीवन पर ग्रोथ को प्राप्त करके आगे बढ़ पाएं, बिल्कुल सफलताओं को प्राप्त करके आगे बढ़ पाएं। तो यहाँ पर ये मोल है जिसका आपको कोई गुप्त परेशानी का योग, सामाजिक अवहेलना का योग, दिक्कतों का योग, परेशानी का योग, ये आपको फेस करना पड़ सकता है। तो अभी अगर ये सब फेस करना नहीं पड़ा है तो इनिशियल स्टेज में डेवलप किया होगा, इसके लिए आपको बिल्कुल उपाय करना है, बाद में आके आपको सोचने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद आप देखेंगे तो जीवन रेखा पर इस प्रकार की राहु की रेखा जो कि आपको बिल्कुल तनाव, पारस्परिक तनाव, पारस्परिक दिक्कतों को देता है। अगर आपके हाथ पर राहु की रेखा हो तो ये इंडिकेट करती है जीवन के कुछ कुछ प्रभाव में प्रॉब्लम्स आती है। हालांकि ये राहु रेखा का प्रभाव खत्म हो चुका है, खुशखबरी है, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई भी प्रकार से मानसिक तनाव हो रहा है तो राहु रेखा जीवन रेखा पर किसी भी जगह अवस्थित होती है ना, तो थोड़ा बहुत प्रॉब्लम्स या परेशानी आता है, लेकिन स्पेशली परेशानी उस पार्टिकुलर पीरियड में आता है, तो वो पीरियड आपका समाप्त हो चुका है, ये खुशी की बात है। इसके बाद तो कोई खास नेगेटिविटी नहीं है, वो मैं जब जनरल अध्ययन करूंगा उसमें बताता रहूंगा। तो आप देखिए ये माइंड लाइन, ये लाइफ लाइन। हालांकि इंडिपेंडेंट सोच तो आपका बहुत पहले से ही था, लेकिन तेईस चौबीस वर्ष के बाद इंडिपेंडेंसी के योग भी बन गए थे। यहाँ पर आप देखें कुछ ट्रायंगल्स थे, डिग्री पूरे करने के योग थे। इनिशियल स्टेज में बीस बाईस में दिक्कत था, फिर एक दिक्कत छब्बीस चौबीस में था, छब्बीस में ग्रोथ था, अट्ठाईस में ग्रोथ था, बत्तीस में ग्रोथ था, लेकिन टेंशन जो स्टेबिलिटी है, टेंशन है, मूड स्विंग्स हैं, या फिर कह लो धन को लेकर प्रॉब्लम्स है, ये तकरीबन आपके थर्टी फाइव ईयर्स तक बना रहा है। लेकिन इसके बाद अगर आप देखेंगे तो फिर कंटिन्यू ग्रोथ का योग है, नो डाउट, लेकिन फिर भी थर्टी फाइव के बाद भी आपने थोड़े बहुत थोड़े बहुत परिस्थितियाँ विपरीत देखी हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि घर भी बना लिया, मकान भी बना लिया, गाड़ी भी खरीद लिया, ईएमआई चल रहा है, लोन चल रहा है, मन में एक टेंशन बना हुआ है कि हाँ मुझे ईएमआई चुकाना है, मुझे लोन चुकाना है, तो ये वाली सिस्टम दिख रही थी। लेकिन हाँ, एक स्टेबल पोजीशन आपके फोर्टी ईयर्स के बाद नजर आ रहा था। फोर्टी के बाद जीवन रेखा ने कोई भी प्रकार की समस्याओं को नहीं देखा है। मेन समस्या फोर्टी फोर्टी टू तक है, उसके बाद लाइफ लाइन आपके जीवन के अंतिम समय तक स्टेबल कंडीशन में है। जिसका मतलब यह है कि अगर आपकी आयु सत्तर वर्ष की है, पचहत्तर वर्ष की, अस्सी वर्ष की है, जो कि आयु को बिल्कुल रिवल नहीं किया जाता है, वो आपकी सुकून से बढ़ी हुई बीतेगी, वो आपकी सुकून से बढ़ी हुई नजर आएगी, आ रही है मुझे। या मंगल रेखा अच्छा है, लग्जरियस लाइफ के योग भी बने हैं, थोड़े बहुत टेंशन के लाइन है, बाकी थोड़े बहुत टेंशन के लाइन यहाँ भी दिख रहे हैं। एक मोल है जो कि थोड़ा तनाव को दिखा रहा है, बट ये थोड़े यहाँ पर आप देखोगे ना तो थोड़े आपके हाथ पर योग बने हुए हैं, जिसका मतलब ये होता है कि ऐसे व्यक्ति उतना टेंशन लेते नहीं है, थोड़े बहुत ही टेंशन लेंगे। शुक्र मंगल बढ़िया है तो कंफर्टेबल लाइफ, गजब का थंब, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, ये वह आकृति जही भी सपोर्ट चाहिए मिल जाएगा। डिजायर्स करते रहना महत्वाकांक्षी है। ट्रायंगल्स हैं जो नेगेटिविटी दूर कर रही है, दो दो त्रिभुजाकार नुमा आकृति, बेहतरीन थंब है तो व्यक्तित्व शानदार, समझदारी के लूप काफी अच्छे समझदार हैं। फिंगर पर खड़ी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं। टिंड करे अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फर्स्ट बैलेंस तक है, कम्युनिकेशन स्किल वाइज प्रबल है। एक से अधिक स्क्वायर है, क्या बात है, जबरदस्त। यहाँ पर भी एक ट्रायंगल है, बेहतरीन, पूरे पुण्य रेखा बढ़िया है, जीवन पर आगे बढ़ते हैं। माइंड रेखा अच्छी, दिमाग के तेज, हृदय रेखा काफी शानदार है, विष्णु योग का फॉर्मेशन है, रूटीन को फॉलो करने वाले हैं, बैलेंस अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है, यहाँ से दबाव है तो काफी मेहनती। अब आप आगे देखेंगे तो आगे भी और चीजें हैं जो कि मैं आपको बिल्कुल दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर आप देखिएगा तो जबरदस्त है ये भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक, भाग्य रेखा में कोई कमी नहीं, आगे भी भाग्य रेखा बहुत शानदार, गजब। यहाँ पर आप देखोगे तो ये भी स्क्वायर साइन, क्या बात है। यहाँ पर भी पूरे पुण्य रेखा बढ़िया है। सूर्य रेखा पर एक चमत्कारी सिंध फिश जैसा मुझे आकृति नजर आ रहा है, लेकिन बहुत क्लियर व्यू नहीं है इसका, तो इसको मैं नहीं मानूंगा। लेकिन पूरे पुण्य रेखा आपकी काफी शानदार है, जो कि आपके जीवन में ग्रोथ को बताती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन होता है, अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ पर बना होता है तो आप ये समझ कर चल लो, ये मान के चल लो कि आप बड़े भाग्यशाली हैं। सन मरकरी अच्छी होने से आप एक अच्छे परिवार से ताल्लुकात रखते हैं, आपकी ज़िंदगी बेहतर रहती है, अपने ज़िंदगी पर बेहतरी के रूप में लाइफ को बताते हैं। दोनों मंगल बढ़िया है तो यहाँ पर ये आप हाईली एनर्जेटिक है, एनर्जी पराक्रम समर्पण कोई संदेह नहीं है, अच्छे एनर्जी पराक्रम समर्पण के साथ आप कार्य करती हैं और मंगल अच्छा होना आपके एक अच्छे स्वास्थ्य को दर्शाता है। देखो आज के दिनचर्या में स्वास्थ्य तो किसी का भी खराब हो सकता है, हाँ लोग अपने ऊपर नियंत्रण रखेंगे, खान पान पर नियंत्रण रखेंगे, मानसिक स्थिति पर नियंत्रण रखेंगे तो उत्तम स्वास्थ्य के मालिक रहेंगे। यहाँ पर आप देखोगे तो जबरदस्त आपकी नजर आ रही है दो दो बुद्ध रेखा दंत त्रिभुज के साथ है, क्या बात है। ये कुछ आपके पूरे पुण्य रेखा है, ये भी यात्रा की रेखा है, जीवन पर बनी हुई है। चंद्रमा अच्छा है, पैसे की फ्लो बनी रहेगी, नो डाउट। जीवन पर जब भी धन की आवश्यकता हो ये आपको धन देता है। ये गजब की ये सूर्य रेखा है जो वीनुमा आकृति के साथ है, मतलब आप अपने जीवन में ग्रोथ को तो प्राप्त करेंगे ही, आप अपने जीवन में प्रगति व सफलता को तो प्राप्त करेंगे ही, धन लाभ को तो प्राप्त करेंगे ही, ये करके ही आप आगे बढ़ेंगे नो डाउट। कुछ यात्रा के भी योग थे, सुखद यात्रा के भी योग थे, विदेशी धरती से धन लाभ के भी योग आपके हाथ पर बने हुए थे। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से इस तरह का दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।